आज की वीडियो में बहुत ही important एक फाल्ट है उसे मैं बताने जा रहा हूँ जो कि सभी technician के लिए बहुत ही important है उसे जानना ये देखिए ये luminous है और ये model है pro UPS 2250 इसमें double battery यूज की गई है जो की हो गया ये 24 volt DC ठीक है अब इसमें फाल्ट क्या है देखें इसमें supply जा रही ह 24 volt ठीक है अब 24 volt जा रही supply उसके बाद भी ये नोटर बंद है इसमें इसका PCB भी साइद बंद हो गया है जो company समय इस model को नहीं निकाल रही है तो यहां पर देखिए यह problem आ जाता है इसमें सबसे पहले यहां पर 24 volt आ रहा है 24 volt वह यहां पर आता है इसके बाद भी ये PCB और नहीं कर रहा है यह니다 नहीं सामने यहां पर कोई भी लाइट देते हैं ये देखें अब ये एक बार ये फाल्ट था फिर इस समय ये दुबारा फाल्ट हो गया यानि इस आई सी को चेंज किया गया अब ये दुबारा फाल्ट हो गया इसके पहले फायर था अब यहाँ पे यह आप इसके जगे पे अगर इस टाइप का रेगुलेटर यूज करते हैं अभी दिखाते हैं आपको इस टाइप का अगर रेगुलेटर यूज करते हैं 78-12 ठीक है तो भी यह इतना बड़ा हीट सिंग लगाने के बाद भी यह हीट हो जाएगा बहुत तेजी से हीट होगा और फाल्ट हो जाएगा यानि इस IC के जगे पर भी अगर यूज करेंगे तो भी अब यह प्राब्लम क्या है इसी को हम आज आपको बताएंगे इसमें देखे सबसे पहले यहाँ पर बिदाउट लोड आपको एक स्रीज में जो है हमने जैसा कि कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया थे जिसमें दि सब्सक्राइब को तो जो यह वर्किंग के लिए लगाई गए आईसी है जो जिसका जो काम है वहां पर सब्सक्राइब कर दिया जाए कि यह प्राब्लम साल्व हो जाए अब यहां पर देखें यह है बाइस पचास का हमने जो एक छोटा सब्सक्राइब के डियाग्राम बनाया है यहां पर देखें यह आईसी जो चौटिस जीरो तिर सट लगा हुआ है जो यहां पर फायर हुआ था एक बार फिर इसे चेंज किया गया यहां पर बैटरी से यहां पर 14 वोल्ट और यहां पर 12.8 वोल्ट ठीक है यह कम मिलेगा जब यहां पर 23 वोल्ट होगा तो यह बोल्टेज जो है सबसे पहले बनेगा उसके बाद यहां पर नेक्स्ट आ जाएगा इस रिगुलेटर पर जो 78.05 है ठीक है 78.05 पर यह पांच बोल्ट बनेगा फिर यह जो है यहां इस आईसी पर और इस सिस्टम आईसी पर गया है यह और इसके बाद यहां पर भी यह गया है इस आईसी पर अब देखिए इसमें मोस्ट इंपोर्टन क्या है जब यह इस पर लोड होता है किसी चीज़ का अगर सार्ट सर्किट होगा तो लोड पड़ेगा तभी यह फायर होगा या ओबर हीट होगा अब ओबर हीट होने का रीजन क्या है इस पर देखिए सबसे पहले लोड क्या पढ़ रहा है लोड यहां पर देखेंगे तो इस IC का लोड है यह क्योंकि टोविट बनने के बाद सीधे इस 324 पर आ रहा है दूसरा यहां पर जो क्यांट निकाला है यहां पर जो कंपोनेट आपको दिखाए है यह वाला यह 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 यहां पर देखेंगे यह लगा हुआ है ठीक है सिस्टम आइसी के ठीक सामने यह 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 बहुत ही इंपोर्टेंट है अभी हम आपको बताते है इस प्राब्लम को मैं साल्प कर चुका हूँ और ऐसे भी हम एक और साट कट आपसन बताते हैं कि अगर आपको यह डाउट है कि यह बदले कि क्या बदले तो हम आपको बदाते हैं कि आपको डारेट जो चेंज करने हैं यहां पर एक और दूसरा दो और यह तीन यह तीन यह दूर हो जाएगा और आपका PCV जैसे पहले वर्क कर रहा था सेम उसी तरीके से वर्क करेगा एक मिनट के देखीए यह यह मिलता है लेकिन बहुत ही मुश्किल से मार्केट में एबलेबल है इसमें देखेंगे तो यह 5 बॉल्ट इन हो रहा है और यहीं से यह निगेटि निगेटिव सप्लाई यहां से दी जाती है और साथी में यहां भी इसका जो है इस आइसी पर भी निगेटिव सप्लाई यह 4.9 आता है यहां से तो यह अक्सर यह फाल्ट हो जाता है अब आपको मालूम नहीं पड़ेगा अगर आप इसे चेंज करेंगे यानि यह तो फाहर हो जाएगा। अगर । उसि समय समय मरे दूरंथ हो जाता है कभी-कभी और ऑदेंघंटे बाद हो जाता है तो सबसे पहले इसाफ और इसको इसको ये प्राप它भिस C 12 मना जाएगा 12 से 5 फिर 5 से यहां पर निगेटिव रिगलेट किया जाएगा और यह जो है यहां से एक कैपिशीटर लगा होता है यहां ऐसे अभी हम दिखाते हैं तो यह इधर इसका निगेटिव हो गया कैपिश्टर का यहां पर जुड़ जाएगा और यह पॉजिटिव आ यहां पर जुड़ जाएगा ठीक है तो यह यह निगेटिव भी यहीं से दिया गया है अभी हम इस कैपिश्टर को दिखाते हैं यहां पर देखेंगे तो एक मिनट यह है और यहीं पर सामने यहां दो पॉइंट बने हैं यह अभी इसको अगर ऐसे पकड़ कर देखेंगे तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर ये कैपिश्टर लगा है क्योंकि व에से जो पता है इस सीश्टम आप सामने यहां पर लगा हुआ है और यह यह कैपिस्टर है अब इस manger पीसिवेंससे हम निकालेंगे इसको और इसको इसको तीनों को चेंज करेंगे अब यहां पर दुक片 देखें तो यहां से बी यह साफ है यह कैपिस्टर है ठीक है अब इसको हम चेंज कर देते हैं फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में आज की वीडियो में बस नहीं मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक दोस्तों और देखते रह ये